तो बफर लगाने से क्या होता है, गाड़ी में lift kit लगाने से, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। ground clearance का मतलब ये नहीं होता जब आप lift kit लगाते हैं, जो टायर आपने पहले यूज किया, लेकिन उसमें एक चैलेंज है, आपको काफी सारी दिक्कतें आने वाली हैं। बट इतना जान लीजिए। हेलो दोस्तों, welcome to Mashofreaks. Mashofreaks में आपका स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, हमारी Jimny cook book series already चल रही है और मैंने सोचा क्यों ना Jimny कुक बुक सीरीज के साथ एक और सीरीज शुरू की जाए, and that series is auto tech series. ये पूरी सीरीज हिंदी में होने वाली है और इस सीरीज में हम cars के बारे में, cars की जेनरिक इन्फॉर्मेशन के बारे में, automobiles के बारे में बहुत सारी बातें करने वाले हैं, जहां पर मैं आपके काफी सारे क्वेश्चन के आंसर देने की कोशिश करूंगा। तो ऑल न्यू ऑटो टेक सीरीज में आपका स्वागत है। तो इस सीरीज की शुरुआत हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक से करने वाले हैं, जो कि एक mythbuster वीडियो होगी। हम सभी को जिंदगी में कोई ना कोई भ्रम होते हैं, सभी के साथ कोई ना कोई myth जुड़ी होती है। हम जिन जिन एरियाज के बारे में या तो बहुत ज्यादा जानते हैं या बिल्कुल नहीं जानते, उन किसी भी एरिया में हमें कुछ ना कुछ myths हो सकती हैं। मुझे भी काफी सारी myths होंगी और मैं भी कई बार अपने myths को क्लियर करने की कोशिश करता हूँ। हम सभी को होती है, नोइंगली अननोइंगली, बट ये होती है। तो उसी तरह से automobiles में, कार इंडस्ट्री में और जो कार के यूजर्स हैं, जो डेली यूजर्स हैं, उनको भी कई बार काफी सारे myths होते हैं। हो सकता है आप उनमें से ना हो, लेकिन काफी सारे लोग हो सकते हैं। तो आइए जानते हैं वो क्या myths हैं। काफी सारे लोगों को असल में कार को, गाड़ी को ज्यादा ऊंचा उठाने का शौक होता है और उसके कुछ फायदे भी होते हैं, क्योंकि कार जितना ज्यादा ऊपर उठेगी उसकी ground clearance उतनी ज्यादा बढ़ेगी और ground clearance बढ़ने से आप ज्यादा कॉन्फिडेंस के साथ रोड पर चल सकते हैं या ऑफ रोडिंग कर सकते हैं। लेकिन इसमें एक भ्रम है। भ्रम क्या है? जो गाड़ी में स्प्रिंग्स होते हैं, जो रियर और फ्रंट पर स्प्रिंग्स होते हैं, उन स्प्रिंग में असल में क्या करते हैं, बफर लगवा देते हैं। तो बफर लगाने से क्या होता है, एक स्पायरल उसका सर्कल जो है उसके बीच में बफर लगा देते हैं, तो यानी कि वो इतना प्रेस नहीं होगा और गाड़ी थोड़ी उठी हुई लगेगी और गाड़ी थोड़ी उठ भी जाती है। यानी कि होता क्या है, टायर मान लीजिए इस पोजीशन पर है और उसका जो फेंडर इस पोजीशन पे था, बफर लगाने के बाद हो सकता है वो इतना आ जाए। बट कुछ लोगों को लगता है कि वो बफर लगाने से गाड़ी की ground clearance बढ़ जाती है, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। lift kit लगाने से या बफर लगाने से गाड़ी की ground clearance कभी नहीं बढ़ती है। ground clearance का मतलब ये नहीं होता कि आपकी कार की जो साइड रेल है, साइड रेल से आप फीता लगाएं और नीचे नाप लें, नहीं, वो ground clearance नहीं होती। ground clearance होती है असल में जो आपकी कार में जो लोएस्ट पार्ट है, जो सरफेस पर टच हो सकता है, उसकी जो हाइट है सरफेस से कितनी है। तो होता क्या है, जब आप lift kit लगाते हैं, वो lift kit कहाँ लगेगी, कहीं तो लगेगी। बफर जो लगेंगे स्प्रिंग के अंदर लगेंगे, या उन स्प्रिंग को आप बड़ा करवा दोगे, और जो स्प्रिंग होते हैं या बड़े शॉकर होते हैं वो lift kit का पार्ट होते हैं, तो असल में वो कहीं तो लगेंगे। तो कुछ पार्ट ऐसे होंगे जो उससे नीचे होंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं एक बड़ा रफ एग्जाम्पल लेता हूँ, जैसे कि व्हील हब तो उसी पोजीशन में रहेंगे, चाहे आप स्प्रिंग में बफर लगवाइए चाहे आप lift kit लगवाइए। अगर इसको आप चेक करना चाहते हैं, जब भी आप गाड़ी में lift kit लगाएं, चाहे वो फोर बाई फोर व्हीकल हो जो कि लैडर ऑन फ्रेम चेसी पे होता है नॉर्मली, चाहे वो मोनोकॉक व्हीकल हो जो बेसिकली एक सिंगल बॉडी सिंगल चेसी के साथ होता है, दोनों ही केस में अगर आप गाड़ी में lift kit या बफर्स लगवाते हैं गाड़ी उठाने के लिए, जो टायर आपने पहले यूज किया था वही टायर उस गाड़ी में लगे रहने देना, फिर देखना कि उसकी ground clearance कितनी बढ़ती है। तो असल में ground clearance नहीं बढ़ने वाली। जो ground clearance गाड़ी की बढ़ती है वो बड़ा टायर लगाने से होती है।
और lift kit या बफर का फंक्शन ये होता है, असल में जहां पर टायर लगता है, जिस जगह पर टायर लगता है वहां पर आपको थोड़ा ज्यादा स्पेस मिल जाता है बड़ा टायर लगाने के लिए। लेकिन उसमें भी एक चैलेंज है, अगर आपने बहुत बड़ा टायर लगा दिया, जब आप गाड़ी को काटेंगे तो गाड़ी के जो इनर लाइनिंग होते हैं बेसिकली जो गाड़ी के फेंडर के नीचे लगे होते हैं, वहां पर टायर बेसिकली उन एरियाज में टच कर सकते हैं या बॉडी में टच कर सकते हैं, जिससे काफी सारा फ्रिक्शन आएगा और काफी स्टीप मोड़ पर आपको काफी सारी दिक्कतें आने वाली हैं। तो इसलिए जब भी आप गाड़ी में बड़ा टायर लगवाना चाहें तो आप देख लीजिए कि वो कितना बड़ा है। बट इतना जान लीजिए, गाड़ी में lift kit लगाने से या बफर लगाने से गाड़ी की ground clearance नहीं बढ़ती है, वो सिर्फ गाड़ी के टायर को अपसाइज करने का एक तरीका है। तो होपफुली आपको क्लियर होगा कि ये myth क्यों है। इस तरह के और myths बेसिकली मैं आगे लेके आऊंगा फ्यूचर में। मैं अच्छी फ्यूल इकोनॉमी कैसे निकालनी है गाड़ी से, इसके ऊपर भी वीडियो लेके आऊंगा। तो इसी तरह के बहुत सारे वीडियो इस ऑटोटेक सीरीज में आपको देखने को मिलेंगे, तो मेरे साथ बने रहिए। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और अगर ये वीडियो पसंद नहीं आई है तो आप डिसलाइक भी कर दीजिए, कोई इशू नहीं है, लेकिन कुछ ना कुछ आप कमेंट, डिसलाइक, लाइक कुछ तो कीजिए इस वीडियो पर। और मुझे बताइए किन किन टॉपिक्स पे आप वीडियो चाहते हैं, मैं उन उन टॉपिक्स पे और बहुत सारी वीडियो बनाऊंगा। अगर सच में आपको ये वीडियो पसंद आई है, इस वीडियो को शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपना सपोर्ट बना के रखिए। किसी को भी कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, वो मुझे कमेंट में लिख सकता है। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।